Hello everyone, welcome to all of you in this Python tutorial series. यहाँ हम बात करेंगे Python 3 की इन 2020। इस सीरीज को कंप्लीट करने के बाद आप Python programming efficiently and professionally कर पाओगे। बट उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि Python आपके लिए इम्पोर्टेंट क्यों है, आपको Python क्यों सीखनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, हमारे पास अलग-अलग पर्पस के लिए अलग-अलग लैंग्वेजेस अवेलेबल है। इतनी सारी लैंग्वेजेस में से आपको Python ही क्यों सीखनी चाहिए? मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि Python सारी लैंग्वेजेस में सबसे अच्छी है, because हर लैंग्वेजेस में कुछ ना कुछ कंस्ट्रेंट है और कुछ ना कुछ एडवांटेजेस हैं। But I am very much sure that Python is very very easy as compare to other languages. So friends, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको Python क्यों सीखनी चाहिए। करंटली Python इंडस्ट्री की ट्रेंडिंग लैंग्वेजेस में से एक है। ओके, लाइक आपका Microsoft, Google, YouTube, Netflix, Insta, ये सारे के सारे टेक जायंट्स Python को यूज कर रहे हैं। Plus Python free and open source है और Python सपोर्ट करता है हर एक डोमेन में, लाइक आपका फ्रंट एंड हो या बैक एंड हो, गेम डेवलपमेंट हो, मशीन लर्निंग हो, डेटा एनालिटिक्स हो, कुछ भी फ्रेंड्स। तो Python आपका हर एक डोमेन में आपको सपोर्ट कर रहा है। Python ने हर कुछ कवर करा है। पहले हमें हर पर्पस के लिए एक नई लैंग्वेज सीखनी पड़ती थी, लाइक फ्रंट एंड के लिए अलग लैंग्वेज सीखनी पड़ती थी और बैक एंड के लिए अलग लैंग्वेज सीखनी पड़ती थी। तो बट Python ने क्या करा, अपने डेवलपर्स को इतनी ज्यादा फिजिबिलिटी दी है क्या कि वो किसी भी डोमेन में यूज हो सकती है। इसकी community day by day increase ही होती जा रही है गाइस। Python की हेल्प से एआई एंड इमेज प्रोसेसिंग जैसे टास्क भी इजीली इंप्लीमेंट हो जाते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि Python को और भी ज्यादा ग्रो कर रहा, करा रहा है वो क्या है, job availability and high salary packages. So friends, अच्छी सैलरी एंड जॉब अवेलेबिलिटी ये अच्छा मोटिवेशन है कि आपको Python क्यों सीखनी चाहिए। प्लस Python से ज्यादा फ्लेक्सिबल लैंग्वेज और कोई भी नहीं है अभी तक।
आई होप अब आप लोगों को समझ में आया होगा कि आप लोगों को Python क्यों सीखनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों के साथ ये डिस्कस करूंगा कि ये ट्यूटोरियल सीरीज और अदर ट्यूटोरियल सीरीज में क्या डिफरेंस है। बेसिकली हमारी ये tutorial series other tutorial series से अलग कैसे हो सकती है, आप लोगों को क्या बेनिफिट होगा इस ट्यूटोरियल सीरीज को देख के। तो हम लोगों ने इस चीज पे फोकस करा है कि जो हमारा एक नॉन टेक्निकल इंडिविजुअल है वो Python इजीली कैसे सीख सकता है।
लाइक like, आज की डेट में जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि पाइथन हर एक इंडस्ट्री की डिमांड है, not even C S I T industry, अगर आप रोबोटिक इंडस्ट्रीज की बात करें या मैनेजमेंट साइड की बात करें तो वहां पर भी पाइथन का एक अच्छा यूटिलाइजेशन हो रहा है। सो, आज की डेट में जो इंडस्ट्रीज हैं वो ये चाहती है कि जो उनका एम्प्लॉय है उन्हें पाइथन आनी चाहिए, so that data analytics, data visualisation अच्छे से हो सके, प्रेजेंटेबल फॉर्म में हो सके। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए हमने इस ट्यूटोरियल सीरीज को डिजाइन करा है कि एक जो नॉन टेक्निकल इंडिविजुअल है वो पाइथन को कैसे सीख सकता है, जिसे ये नहीं पता कि प्रोग्रामिंग होती क्या है, वेरिएबल्स क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं। सो दैट हम ये नहीं मान के चलेंगे कि आपको ये प्रीरिक्विजिट आता है, हम आपको from the basic till the advance हर कुछ बताएंगे। पाइथन खत्म करने के बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा machine learning and data science. हम प्रिडिक्शंस कैसे कर सकते हैं, डेटा को एनालाइज कैसे कर सकते हैं, विजुअलाइज कैसे कर सकते हैं with the help of Python and its libraries. अगर आपको पाइथन से रिलेटेड किसी भी टेक्नोलॉजी पे किसी कुछ भी कंटेंट का रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। In our next vid we start with Python introduction. अभी के लिए हमने ये जान लिया कि पाइथन होता क्या है, आपको पाइथन क्यों सीखना चाहिए। सो हम टाइम को वेस्ट ना करते हुए अपने नेक्स्ट वीडियो में सीधा पाइथन से स्टार्ट करेंगे कि पाइथन का इंट्रोडक्शन क्या होता है, इंस्टॉलेशन आप कैसे कर सकते हो, और आफ्टर दैट हम उसको सिंटैक्स वाइज इंप्लीमेंट करते चलेंगे। Till then thank you guys.